एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं फिर से नई tricks के साथ फिर से आई हूँ। तो यहाँ पर जो क्या होता है, पेनें वगैरह होती है ना बच्चों की, अब छुट्टियाँ पड़ गई हैं और बहुत सारी पेनें इनकी जो होती हैं, जो नहीं लिखती हैं या फिर जो बेकार हो गई है ना, उन्हीं का यहाँ पर यूज़ करके मैं दिखाऊँगी। और इसके लिए क्या करना है हमको, जैसे हमारे पास जो सुई वगैरह होती है ना, तो अगर ऐसे ही डिब्बे में रख देते तो वो इधर उधर बिखर जाती है और उसके बाद फिर मिलती भी नहीं है। तो इसके लिए यहाँ पर क्या करना है, जैसे ये खाली पेन है ना, तो इसका जो मतलब ये है, इसके अंदर ये सारी सुई को हम डाल देंगे, एक एक करके सारी सुई डाल देंगे। और उसके बाद इसको हम इसके जो पेन के अंदर एक वो है ना, इसको मैं निकाल निकाल रही हूँ, क्योंकि फिर सुई ना इसके अंदर नहीं जा रही है, तो मैंने जो इंक वाला होता है ना, इसको मैं निकाल लेती हूँ। अब मैं इसके अंदर सारी सुइयाँ डाल दूँगी और फिर उसके बाद इसको ढक्कन लगा के रख देंगे और हमारी सुइयाँ सारी एक जगह रहेंगी और हमको आसानी से मिल भी जाएंगी। तो यहाँ पर ये बहुत ही अच्छा आइडिया है और इसी तरीके से आ, किसी भी चीज़ में रख सकते हैं, जैसे कोई छोटे-छोटे डिब्बे हो या कुछ भी हो ना, तो इस तरीके से मुझे ये पेन में भी ठीक लगा था। मेरे पास पेन जो है ना बहुत सारी पड़ी थी, मैंने कहा इसी में रखा जाए, तो आप लोगों के साथ भी मैंने सोचा शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर कैसा लगा आपको ये वाला ट्रिक ज़रूर बताइएगा। और इसी तरीके से tips की वीडियो आप लोगों के लिए मैं लाती रहूँगी, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी। तो यहाँ पर अगली अगली tips हमारी देख लेते हैं। यहाँ पर अगली tips क्या है, जैसे हमारे बिंदी के जो पत्ते होते हैं ना, खाली पड़े होते हैं और बिंदियाँ जो ख़त्म हो गई होती हैं, तो वही पत्ते का यहाँ पर हम यूज़ करेंगे। इसके लिए हमको क्या करना है, जो ये पत्ता, वैसे तो ये बड़ा है ना, ये अगर छोटा छोटा पत्ता होता ना तो वो और अच्छा अच्छे से बनता, पर यहाँ पर ना मेरी बड़ी वाली बिंदी का था ना ये, तो इसको मैं क्या करूँगी, टेप ले लेंगे जैसे, या फेविकॉल भी ले सकते हैं, या फेवी मतलब ये गोंद भी ले सकते हैं चिपकाने के लिए। तो इसको क्या करेंगे ना, साइड से हम इसको चिपका लेंगे। तो मेरे पास यहाँ पर ये डबल साइड टेप था, तो मैंने कहा इसी का यूज़ यहाँ पर कर लेती हूँ मैं। तो यहाँ पर मैं इसको चिपका रही हूँ, तो देखिएगा, बने रहिएगा वीडियो पे। तो इस साइड से मैंने इसको ऐसे चिपका दिया और ये डबल साइड से भी अच्छे से चिपक जाता है, निकलता भी नहीं है। और इधर से खुला रहेगा और इधर से मैं इसको और चिपका लूँगी, एक टेप और लगा लेंगे। उसके बाद ऐसे ही छोटी छोटी ट्रिक के साथ अगर हम काम करते हैं तो हमारा काम आसान हो जाता है। और हर महिलाओं को ये वीडियो देखनी चाहिए, ये बहुत ही यूज़फुल वीडियो है। और तो यहाँ पर मैं इसको इस तरीके से चिपका देती हूँ। तो अब देखिएगा, ये एक छोटा सा जैसे यूँ समझ लीजिए पर्स जैसा बन गया है ये।
और तो यही है, अगर एक कबाड़ से जुगाड़ का मतलब यही है कि यही सब चीज़ों से हमको यूज़ करके अच्छा भी लगता है। जब हम अपने हाथ से कुछ करते हैं ना तो वो अच्छा लगता है। तो इसमें क्या करना है हमको, जैसे हमारे छोटे छोटे कार्ड्स वगैरह होते हैं, आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, जो भी है, वोटर कार्ड है, जब इधर उधर बिखरे जो रहे होते हैं तो या तो इनको कोई डिब्बे में या किसी पर्स में रख दिया जाए या फिर ऐसा ही भी बना के रख सकते हैं, अच्छा लगता है। तो ऐसे ही जैसे हमको कहीं जाना है, हमने पर्स में रखना है तो पर्स में कई सारा सामान हो जाता है ना, तो फिर हमको बस थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है ढूँढने में, मिलता नहीं है सामान। तो इस तरीके से अगर रखेंगे तो हमको आसानी से सामान भी मिल जाएगा और हमारी चीज़ एक जगह पर रहेगी। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर सारे कार्ड में यहाँ पर डाल दे रही मैं बताई थी ना, ये बिंदी का पत्ता थोड़ा सा बड़ा है, अगर छोटा पत्ता हो तो उसमें एकदम से अच्छे से सारे कार्ड्स अच्छे से बराबर में आ जाएँगे। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से इसको रख दिया है। अभी अच्छे से चिपक भी गया, अच्छे से एक पर्स जैसा बन गया है छोटा सा। उसके बाद ना इसको हम कहीं पर भी जैसे पर्स में डाल देंगे अपने, कहीं जा रहे हो तो भी अपने पर्स में कहीं उसमें डाल डाल सकते हैं, या फिर घर में भी है, जैसे ही ये छोटा मोटा सामान जो होता है ना, वो हमारे पुराने पर्स होते हैं हमारे पास रखे होते हैं, हम उनको कहीं ले जाते नहीं हैं, यूज़ नहीं करते हैं, पड़े होते हैं, उसमें ऐसी छोटी मोटी चीज़ें डाल करके और अलमारी में कहीं पर भी हम टांग देंगे इसको, या कहीं पर दरवाजे के पीछे या अलमारी के उसमें कहीं पर भी टांग के इसको रख सकते हैं। तो इससे क्या होगा, हमारा ये जो पर्स है ना, ये भी यूज़ हो जाएगा, क्योंकि ये पड़े रहते हैं, हम लोग लाते रहते हैं और उसके बाद पसंद नहीं आते हैं, यूज़ नहीं होते हैं, तो हम उसको रखे रहते हैं ना, तो ऐसे ही यूज़ कर लिया जाए तो ये भी अच्छा तरीका है। तो इसी तरीके से इसमें डाल करके, पर्स में डाल करके रख दीजिए, जब चाहिए आप निकाल लीजिए और अपना मतलब यूज़ करिए। तो मैं वही बता रही थी, मैंने कहा पत्ता अगर छोटा होता ना तो उसमें और अच्छे से आ जाते। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर इसको रख दी हूँ, और भी कई छोटी मोटी चीज़ें इसके अंदर आ जाएंगी। तो ये पर्स मेरा एकदम नया था, रखा था और इसको बस यूज़ हुआ नहीं, तो मैंने कहा चलिए ऐसे यूज़ कर लिया जाए। अगला ट्रिक हमारे यहाँ पर देख लेते हैं। तो ये क्या होता है, इंच टेप वगैरह होता है सुई के डब्बे में ना, तो जैसे छोटी मोटी चीज़ें हैं, रबड़ ये मतलब लास्टिक है और इंच टेप है, तो ये सब फैल जाता है। अगर हम इसको ऐसे ही लपेट के रख देते हैं ना तो ये बिखर जाता है। उसके बाद कई सारा सामान उसमें सब बिखर जाता है अच्छे से, उसमें मतलब फिर मिलता नहीं है होता। तो इसके लिए मैंने क्या, मैं वही यहाँ पर बता रही थी, मैंने कहा टेप को अच्छे से इस तरीके से लपेट लेंगे इसको, और टेप है या फिर इलास्टिक है, इलास्टिक है या फिर कोई भी वैसे धागे हैं बिना रील वाले खुले हुए धागे होते हैं ना, वो भी, तो इस तरीके से लपेट लेंगे इसको। और इसमें हम क्या करेंगे, या तो इसमें रबड़ बैंड लगा देंगे और या फिर टेप लगा देंगे, छोटा सा टेप का टुकड़ा कट करके इसमें लगा देंगे। तो इससे ये एक जगह पर रहेगा भी, बिखरेगा भी नहीं और अच्छा भी लगेगा। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर छोटा सा यही वाला टेप मैं इसमें लगा दे रही हूँ और ये आसानी से निकल भी जाता है।
तो इस तरीके से इसको चिपका दीजिए। तो यहाँ पर जो है कैसी लगती है सारी टिप्स ज़रूर बताइएगा। पहले मैं स्क्रॉल वाली टिप्स का वीडियो बनाती थी तो उसको मैंने थोड़ा सा चेंज कर दिया क्योंकि उसमें भी ना बस बनाने में थोड़ा सा बोरिंग लग रहा था और सब देखने वालों को भी बोरिंग ही लग रहा होगा क्योंकि एक ही चीज़ हर बार हो तो फिर वो ना देखने में भी नहीं अच्छा लगता ना। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर लास्टिक भी इस तरीके से ही मैं इसको लपेट के इसी के साथ में रख दूँगी। रबड़ बैंड लगा के या टेप लगा के जो भी हो तो यहाँ पर मैं रबड़ बैंड लगा दे रही हूँ। बस अब ये दोनों चीज़ें ऐसे ही एक ही साथ रहेंगी और जब हमको चाहिएंगी तो आसानी से मिल भी जाएँगी। तो है ना कमाल की tricks. तो अगले अगले ट्रिक यहाँ पर देख लेते हैं, जैसे हमारे पास ये जो दवाई के रैपर होते हैं ना, ये हमको फेंक देते हैं हम इनको तो इन्हीं का यहाँ पर यूज़ करेंगे। इसको हमें क्या करना है ना, बारीक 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 ऐसे काट लेना है, इसके टुकड़े कर देने हैं। टुकड़े इसके टुकड़े करने से क्या होगा ना, एक तो हमारी कैंची की धार तेज़ हो जाएगी, क्योंकि ये क्या होता है एकदम टाइट होता है ना इसके कागज़, और जो इसको हम कैंची से काटते हैं तो इससे हमारे कैंची की धार अच्छी हो जाती है, मतलब तेज़ हो जाती है, अच्छे से कपड़ा काटने में भी आसानी हो जाती है। तो है ना, ये भी ट्रिक अच्छी है, तो आप लोग ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और इसी के साथ साथ इसको हम क्या करेंगे, ये टुकड़ों को ना फेंकेंगे नहीं, इसको क्या करेंगे हम मिक्सर के जार में इसको हम डाल देंगे। तो देखिए कैंची साफ़ भी हो गई है, इसकी धार भी तेज़ हो गई है। तो इस तरीके से काट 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 करके हम कर सकते हैं, अपनी कैंची को साफ अच्छा बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये टुकड़ों को मैं मिक्सी के जार में डाल दूँगी और फिर इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको ना हम उसमें मिक्सर में इसको चला लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल देंगे इसमें और चला लेंगे और फिर देखिएगा हमारी जो मिक्सर की धार है ना वो भी तेज़ हो जाएगी। तो ये भी अच्छा लगा, ये वाला ट्रिक भी मैंने किया, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर कर देते हैं, तो आप लोग ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी। तो यहाँ पर मैं मिक्सर में इसको पीस लेती हूँ। चलिए फिर मिलते हैं इसी तरीके से नई टिप्स और tricks के साथ।